एक तो सूरत प्यारी ऊपर से गुस्से की लाली, बचना है दिल आज है कोई बिजली गिरने।
हे गाइस, मैं हूं कामिनी और स्वागत है आप लोगों को मेरे यूट्यूब चैनल Kamini Singh पे। तो आज हम करेंगे valentine day makeup look, simple से सुंदर कैसे बनते हैं। एक्चुअली जो मैं मेकअप बताऊंगी अभी आप लोगों के लिए वो बिगनर के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा और बहुत से ज़्यादा प्रोडक्ट्स मैंने यूज नहीं किए हैं। तो सबसे पहले मैंने न्यूट्रीडर्म्स का मॉइस्चराइज़र लगाया और पाँच मिनट के लिए छोड़ दिया। उसके बाद यहाँ लैक्मे एब्सोल्यूट का प्राइमर जो है वो मैं अपने फेस पे अप्लाई करूँगी, क्योंकि आप लोगों को पता है कि जो प्राइमर है वो ज़रूरी होता है फेस के लिए, क्योंकि फाउंडेशन और स्किन के बीच में हमें एक लेयर चाहिए जो फाउंडेशन में कुछ भी हार्मफुल हो उससे स्किन हमारा बच सके। और आप चाहे तो फेशियल ऑयल भी यूज कर सकते हैं, बट आज मैं ज़्यादा प्रोडक्ट्स यूज नहीं कर रही हूँ। और उसके बाद ये फिटमी का कंसीलर है जिसे मैं लगाऊंगी। कोई भी प्रोडक्ट्स मैं बहुत ज़्यादा अप्लाई नहीं करती अपने फेस पे, आप खुद अभी यहाँ पे देख लोगे। सो गाइज़, मैं आप लोगों से कहना चाहूँगी अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आता है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहता है, तो प्लीज़ आप लोग मेरे वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। और अगर फर्स्ट टाइम देख रहे हैं आप मेरे चैनल को तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and also press the bell icon. और मैं आप लोग को एक और बात बता दूं कि मैं बिल्कुल परफेक्ट नहीं हूं मेकअप करने में, बट आप लोगों से मैंने बोला था कि मैं अब मेकअप वगैरह का वीडियो बनाऊँगी, सो इसलिए मैंने बनाया। तो ये जो कंसीलर है मुझे पर्सनली ये बहुत ज़्यादा पसंद है, इसे मैंने बहुत ज़्यादा नहीं लगाया, हाँ, बट इसमें ही देखना कवरेज बहुत अच्छा देता है। और एक और बात, इसे मैं ब्यूटी ब्लेंडर के साथ हेल्प से आ, मैं इसे आ, मिला रही हूँ फेस पे अपने। और आप लोगों से कहना चाहूँगी कि ये जो ब्यूटी ब्लेंडर है ये काफ़ी अच्छा ब्यूटी ब्लेंडर है, मुझे बहुत पसंद आया। इसे मैंने Amazon से लिया है। सो, अगर आप लोगों को जो भी मैं प्रोडक्ट यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ ये चाहिए तो मैं इन सब का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप लोग वहाँ से जा चेकआउट कर लीजिएगा। और अगर आप लोगों को कोई प्रोडक्ट नहीं फाइंड होता है तो आप लोग मेरा Amazon का मेकअप ब्यूटी हॉल देख सकते हैं। सो गाइस देख लीजिए, थोड़ा सा जो कंसीलर लगाया, लगाया था इसी से मेरे फेस पे कितना ग्लो आया। उसके बाद मैं ये मेबलिन का ही फाउंडेशन जो है इसे यूज़ करूँगी। मैं पहले भी वीडियो में आप लोगों को दिखा चुकी हूँ कि ये कौन सा फाउंडेशन है। थोड़ा सा पंप करके लिया और इसे अपने पूरे फेस पे, और हाँ नेक कभी नहीं भूलें, क्योंकि अगर नेक पे आप लोग नहीं लगाएंगे तो आपका जो फेस है वो नेक से बिल्कुल अलग दिखेगा। एक और बात मैं आप लोग बताना चाहूँगी कि ये जो मेरा मेकअप है वो न्यूली जो मैरिड है उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, उनको बहुत अच्छा लगेगा ये मेकअप करके।
हाँ, क्योंकि मैंने रेड साड़ी पहनी हुई है, एक तो वैलेंटाइन डे है उसके लिए भी और जो न्यूली मैरिड है उनके लिए भी, कोई भी मैरिड लोग ये मेकअप बहुत आसानी से कर सकते हैं। तो मैंने ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से फाउंडेशन को मिला लिया। गाइज़ अगर आप इस मेकअप वीडियो में कोई सजेशन देना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके दे सकते हैं। और अब मैं इसके बाद लूँगी फिटमी का जो कॉम्पैक्ट होता है वो, और उसे लेकर एक सूखा सा ब्यूटी ब्लेंडर लूँगी और उसे थोड़ा सा ज़्यादा सा कॉम्पैक्ट लेके और अपने जो आइज़ है उसके नीचे ऐसे ज़्यादा ज़्यादा सा लगा लूँगी। और फिर उसी ब्लेंडर से क्या करूँगी, पूरे अपने फेस पे अच्छे से कवर कर लूँगी, क्योंकि आप लोगों को पता है कि अगर हम कॉम्पैक्ट नहीं लगाए तो हमें थोड़े बहुत पसीना भी आने लगता है, तो ये उसको रोकता है और केकी केकी सा फेस हमारा नहीं लगता है और अच्छे से हमारा जो फाउंडेशन है वो सेट हो जाता है। तो मैंने वही सेट कर लिया और जो बाकी मैंने एक्स्ट्रा कॉम्पैक्ट लगाया था उससे मैं एक ब्रश की हेल्प से अच्छे से साफ़ कर लूँगी और पूरे फेस को इक्वल होने के लिए जो कॉम्पैक्ट इधर ज़्यादा इधर। और अब ये स्विस ब्यूटी का मेकअप फिक्सर है, इससे मैं अपना जो मेकअप है उससे पहले सेट कर लूँगी। उसके बाद अब मैं अपना आईब्रो जो है उसे हाईलाइट करूँगी। एक्चुअली मेरा आईब्रो वैसे अच्छा है बट थोड़ा सा जो फाउंडेशन वगैरह लगाए रहते हैं तो आईब्रो पे लग जाता है तो बहुत ही भद्दा सा डल सा दिखता है, इसलिए हमें थोड़ा बहुत सा हल्का सा कर लेना चाहिए उसे क्लीन दिखने के लिए, ताकि वो अलग से हमारा आईब्रो थोड़ा सा दिख सके। तो मैंने क्या किया कि जो मेरे पास आई शेडो पैलेट था उसी में से डार्क ब्राउन शेड को लेके और हल्के से पतले से ब्रश से मैंने उसे अच्छे से लगा लिया। कोई ज़रूरी नहीं कि आपके पास आईब्रो सेट करने वाला कलर हो तभी आप कर सकते हैं, आप आई शेडो से भी पैलेट से भी कर सकते हैं। सो आप देखो अब आईब्रो कितना अच्छा लग रहा है मेरा। और अब मैं लगा रही हूँ हाइलाइटर। और सॉरी गाइज, इस बार भी कभी-कभी मेरे ध्यान से निकल गया है। मुझे पता है कि मैं कोई भी प्रोडक्ट लगा रही हूँ तो मिरर सामने आ रहा है तो आप लोग कैसे देखोगे, बट वही कैमरे के सामने हमेशा मेकअप करने की आदत नहीं है, वो एक रीज़न है। और दूसरा मैं मिरर इसलिए लेती हूँ ताकि सिर्फ कैमरे पे ही नहीं बल्कि नेचुरल भी आ, कोई देखे तो मेकअप अच्छा लगे, बहुत भद्दा सा ना लगे, इसलिए मैं मिरर हमेशा यूज करती हूँ। तो मैंने यहाँ पे क्या किया कि आ, जो मेरे पास हाईलाइटर था उसे अपने चिक बोन पे लगा लिया और जो ब्रश है सिंपल सा ब्रश है उसी को मैंने फ़ैन की तरह यूज किया, फ़ैन ब्रश जो होता है उसकी तरह यूज करके और उसे लगा लिया है। वैसे मैं आप लोगों को बता दूँ कोई ज़रूरी नहीं कि फ़ैन ब्रश हो उसी से आप हाइलाइटर लगा सकते हो, जो सिंपल से ब्रश होता है उससे भी बहुत अच्छे से लग जाता है। यहाँ मैंने बस ऐसे ही ट्राई किया था कि क्या इससे हो पाता है कि नहीं, फ़ैन ब्रश बना सकते हैं कि नहीं इसको। तो उसके बाद देखिए मैंने सीधा ऐसे लगा लिया, नोज़ पे और चिन पे भी लगाया था, अपर लिप्स पे लगाया था, फोरहेड पे थोड़ा सा अपना हाइलाइटर लगा लिया ताकि जो फेस है थोड़ा ग्लोई दिखे।
और इसके बाद मैंने फिंगर टिप के हेल्प से थोड़ा सा नोज़ पे नीचे ये थोड़ा सा हाईलाइट करने के लिए हाइलाइटर को लगा लिया। और अब मैं इसके बाद यूज़ करूँगी ये ब्लशर, मिलानो का ब्लशर है, काफ़ी अच्छा ब्लशर है। जैसा कि मैंने आपको बताया था इसका कलर पीच कलर है, रोमांटिक सा कलर, तो वैलेंटाइन डे है तो ये कलर लगाना तो बनता है। पिगमेंट इसका बहुत अच्छा है, थोड़ा सा ही लगाओ हो जाता है। तो ये हो गया। मैंने ज़्यादा कंटोर वगैरह यूज़ नहीं किया है इस मेकअप में। नेक्स्ट जो मेकअप वीडियो बनाऊंगी उसमें कंटोर वगैरह यूज़ करके आप लोगों को दिखाऊंगी। और ये ब्लशर मैंने थोड़ा सा नोज़ पे भी लगाया ताकि थोड़ा सा पीच पीच सा दिख सके नोज़ भी। और अब मैं करूँगी अपना आई मेकअप। तो यहाँ भी मिरर आ गया है थोड़ा सा सामने, बट कोई नहीं, जो जब मैं राइट आइज़ में लगाऊंगी तब आप लोग देख लेना। वैसे भी आई शेडो लगाने में मैंने ज़्यादा मेहनत नहीं की है, थोड़ा सा बस क्या किया है, जो मैरून कलर था रस्ट कलर जैसा, उसे ब्रश से लेके और पूरे आईलिड जो है उस पर अच्छे से लगा लिया था, उसको मिला लिया था और कुछ नहीं किया था। <clears throat> देखो अभी मैं फिर से राइट आइज़ पर लगा रही हूँ, वहाँ पे आप लोग देखना। ये मैंने बस ब्रश सिंपल सा लिया और पूरे आईलिड पे ऐसे लगा लिया। जो क्रीज लाइन है उन सबको अच्छे से फील कर लिया आउटर टू इनर कॉर्नर पे। और अब मैं क्या कर रही हूँ कि ज़्यादा डार्क मेरा आइस ना दिखे, इस वजह से जो पिंक कलर का सिमरी आई शेडो था उसे मैंने अपने जो आई शेडो लगाया था उसके ऊपर अच्छे से फिंगर टिप की हेल्प से लगा रही हूँ। इस वजह से बहुत ही ओवर भी नहीं दिख रहा था, बिल्कुल लाइट भी नहीं दिख रहा था, बहुत ही अच्छा लग रहा था। और ये जो आई शेडो पैलेट है ये काफ़ी अच्छा है, 63 कलर है इसमें और बहुत ही कम रेट में मिल गया था। तो इसका वीडियो Amazon से मैंने ये लिया था, तो हॉल अभी आया है इससे पहले जो वीडियो, उसमें लिंक डिस्क्रिप्शन में आप वहाँ से चेक कर सकते हो, आपको बहुत ही कम रेट में ये आई शेडो पैलेट मिल जाएगा। ये हो गया मेरा आई शेडो कंप्लीट। और अब मैं यहाँ पे क्या कर रही हूँ, एक ब्रश ब्रश की हेल्प से आईब्रो के नीचे हाइलाइटर थोड़ा थोड़ा सा लगा रही हूँ ताकि जो मेरा आईब्रो है वो उभर के बहुत ही अच्छा है, आइस मेकअप काफ़ी अच्छा लगे देखने में। और अब मैं लगाऊंगी यहाँ पे अपना लाइनर। ये सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ, याद था मुझे कि मैंने पिछली बार लाइनर लगाया था तो मिरर आ गया था सामने, बट ये देखो सबसे पहले मैं जब भी लाइनर लगाती हूँ तो कॉर्नर जो है ना, जितना मुझे विंग शेप निकालना होता है वैसे मैं थोड़ा सा निकाल लेती हूँ, फिर जो आगे का है उसे आइस पे फिल करती हूँ।
जो ये आईलाइनर है इसका ब्रश काफ़ी अच्छा, एक ही बार में बहुत ही अच्छा सा विंग ड्रॉ हो जाता है, मेहनत ज़्यादा नहीं करना पड़ता। तो अगर आपके पास नहीं है तो आप ये आईलाइनर ज़रूर रखो, अगर आप बिगनर हो तब तो ज़रूर रखो ताकि आपके लिए ये मेरा लाइनर कंप्लीट हो गया। मैं काजल नहीं लगाऊंगी यहाँ पे। आई शेडो का पैलेट से जो डार्क ब्राउन सा दिख रहा है आपको कलर आई शेडो का, उसी से इस पतले से ब्रश की हेल्प से जो लोअर वाटर लाइन है मैं उस पर हल्का हल्का सा लगाऊंगी। अब मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि मैं ये क्यों लगा रही हूँ। इसके लगाने के बाद जो हमारी आइस है वो काफ़ी बड़ी बड़ी सी दिखाई देती है। अभी मैं लगाऊंगी उसके बाद आप देखना कि कितना अच्छा आइस लुक आ रहा है और आप लोगों के लिए आसान भी रहेगा ये मेकअप, आइस मेकअप। तो ये हो गया। आ, थोड़ा सा ब्रश को झाड़ के लगाना पड़ता है, कहीं एक्स्ट्रा ना लग जाए। अब देखो आइस जो कितनी बड़ी बड़ी सी लग रही है, वो थोड़ा सा नीचे लग गया था, उससे मैं फिंगर से हटा रही थी। और अब मैं यहाँ पे क्या ढूंढ रही हूँ, अपना मस्कारा। यहाँ पे आ, ये मस्कारा मैं यूज करूँगी। ये आइकॉनिक का मस्कारा है और इसका जो ब्रश है वो बहुत अच्छा है। ऐसा नहीं है कि इससे लगाने से कहीं कभी कभार ऐसा होता है ना कि हमारे चिक पे या इधर उधर कहीं लग जाता है, तो इससे नहीं लगता है। अच्छे से इससे मस्कारा लगा लेते हैं। एक और बात, हम अपर लेसेस पे तो लगा लेते हैं बट, अ, लोअर लेसेस पे भूल जाते हैं, तो उसको स्किप ना करें, उस पर भी बहुत अच्छे से लगा लें ताकि जो हमारा आइस मेकअप है वो अच्छा लगे। मैंने थोड़ा सा अपना ध्यान आइस मेकअप पे दिया है ताकि वैलेंटाइन डे वाले दिन, आ, जो भी है थोड़ा सा अलग सा दिखे। उनकी आइस अगर अच्छी दिखती है तो सारे फीचर्स अगर थोड़ा सा ख़राब भी हो, मतलब थोड़ा कम भी अच्छा हो तो भी चल जाता है अगर आइस अच्छे से दिखे तो। और अब मैं यहाँ पे लगा रही हूँ नायका की लिपस्टिक, रेड लिपस्टिक है, इसका भी लिंक मिल जाएगा आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में। और मैं यहाँ पे कोई लिप लाइनर वगैरह यूज़ नहीं कर रही। और आप देख सकते हो सिंपल सा बिल्कुल ऐसे ही मैं ये लिपस्टिक लगा रही हूँ। कितने अच्छे से लग गया ये, शेप कितना अच्छा आ गया। ये कंप्लीट हो गया हमारा लिपस्टिक। देखिए अब कितना अच्छा लग रहा है। अब लगभग हमारा मेकअप जो है कंप्लीट है, बस कुछ चीज़ें रह गई हैं हमारा लगाना, जैसे कि जो सिंदूर है और बिंदी है। तो आप लोग देख सकते हैं मेकअप कंप्लीट है, कैसे लग रही हूँ मैं। और अभी बिंदी लगा के आती हूँ, फिर आप लोग बताएं। मेकअप पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और शेयर ज़रूर करना ताकि दूसरों के लिए भी हेल्पफुल रहे, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।